इसन से सबसे पहले तो मेरा और मेरे डेलिगेशन का बहुती गर्म जोसी से स्वागत करने के लिए मैं आपका रजय से बहुत बहुत अभाई हूँ तो कुछ महाइने बहले आठके साथ डेलिफॉन प्र विस्तार से बात करने का मुझे मौका मिला था और बहुत ही आत्मियता पुन और बहुत ही स्वाभाविक तरीके से आप से जो समभात करने का मुझे अवसर मिला वो मुझे हमेशा याद रहेगा और मैं इसके लिए बहुत आपका आभारी हूँ और वो समय था जब भारत कोविड की दूसरी लहर से बहुती पीडिक था, बड़ा संकट था कि उस समय जिस प्रकार से आत्मियता से आपने भारत की चिंता की जो शब्द व्यक्त किये और जो सहाईता के लिए हाथ बड़ाया, इसके लिए मैं फिर एक बार रदे से आपका आभार वे कर आँ हूँ. Excellency, first of all, I'd like to express my gratitude for the warm welcome that you have extended to me and to my delegation. Excellency, some months ago we had an opportunity to talk to each other on the phone. We had a detailed discussion at that time and the way you spoke to me so warmly and so naturally, I will always remember that. Thank you so much. It was, Excellency, if you remember, a very difficult time. India was confronted with the second wave of the COVID-19 pandemic, a very difficult time for us. But, so like a family, the sense of kinship and so warmly, you extended a helping hand. The words that you chose when you spoke to me, I will always remember that and I'd like to thank you from the bottom of my heart. अपने अपने एक सच्चे मित्र के तरह बहुती संवारना भरा और स्वयोग का संदेश दिया था. उसमें, अमेरिका के सरकार, कम्पनी और इंजिन कम्मुनिटी सभी मिलकर के भारत के सहायता के लिए एग्जूट हो गये थे. Like a true friend, Excellency, you had given a message of cooperation and a very full of sensitivity. And immediately after that, we found that the U.S. government, the U.S. corporate sector, and the Indian community all came together to help India. Excellency, राश्पर्दी बाइडन और आपने अत्यन्त चुनोती पुन्न माहोल में अमेरिका का नेत्रूत तो संभाला और बहुती कम समय में कई उप्रद्या हासिल की हैं. COVID, climate हो, या फिर क्वार्द, सभी पर अमेरिकाने बहुत ही महतो हो इनिशितिव लिये हैं. एक शमेरिकाने बाहित आप बहुत हैं. जाने जाएंधी के एंपर्तन विश्वकी निश्वकी है नीशनना थार्यारद आर्मेयका नेच्रल पान्टनर है। हमारे मुल्यों में समानता है। हमारे जीयोपोल्ट के लिट्जों में समानता है। और हमारा तालमेल और स्जहीयोग भी निरनतर बड़ता जाला आए. Excellency, among the largest democracy and the oldest democracy between India and the United States, we are indeed natural partners. we have similar values, similar geopolitical interests, and also our coordination and corporation is continuously increasing. हमारे बीच, सहीयोग, बहुती महत्वपून है. To strengthen the supply chain's excellency and as far as the new and emergent technologies are concerned and space, these are areas of special interest for you. These are areas which are of interest to me too and of special priority. And these are areas where our cooperation is very important. आप भारत और अमेरिका के मजबूत और वाइबरेंट पीपल तो पीपल ताइच से तो भलीबाती परिकित है है. चार मिलियन से भी जादा भारतिय प्रवासी हमारे देशों के बीच मित्रता के सेतु है. अमेरिका और भारत के अर्थवास्ताव और सोसाइटीज में इनका योगदान बहुती प्रशंशनी है. mijn अर्चा गोगवे तूह नहीं तो से लिएा С dough पहां के लगवे टूहिए। ए माचनेते है छि ग्यम्होदा कि आपका उपराश्टी के नाते चुने जाना है, अपने आप में एक बहुती महतवपून घटना है, एतिहासिक घटना है. और आप पूरे विष्व के लग में बहुत से लोकों के लिए प्रेना फ्रोथ है, मुझे पूरा विष्वास है कि रास्पती बाइडन और आपके नेतरूतों नहीं हमारे समंध नहीं उचाए हासिल करेंगी. मुझे पूरा पी छिए पूरा ट। इस मिट नाप करेंगी लूटों कि करेंगी बाइडने हैं. एक्सेलेंसी आपकी विजय यात्रा झाल झाल झाल